हेलो एवरीवन, तो कैसी रही आप सभी की दिवाली? I hope अच्छी ही रही होगी और सब अच्छे से रहना, अपने आप को सर्दी से बचा कर रखना, ठीक है। तो हम कर रहे थे semi empirical mass formula. Semi empirical mass formula हमने निकाल लिया था, अब उस पे बेस न्यूमेरिकल करते हैं, ठीक है। किस टाइप से आपको समझ में आ जाएगा किस टाइप से न्यूमेरिकल उस पे आते हैं और किस तरीके से हमको करना है। सेमी एम्पिरिकल मास formula ने हमने दो चीज निकाली थी, एक तो हमने बाइंडिंग एनर्जी और दूसरी उसका मास formula निकाला था, ठीक है। तो न्यूमेरिकल में कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन है डिटरमाइन the binding energy, हमें दो सी सिक्स थर्टीन और सेवन एन थर्टीन दो न्यूक्लियस दिए गए हैं, ठीक है। हमें इनकी बाइंडिंग एनर्जी निकालनी है बाई सेमी एम्पिरिकल मास फॉर्मूले द्वारा। क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। दो न्यूक्लियस दिए हुए हमें, इनकी बाइंडिंग एनर्जी निकालनी है by semi empirical mass formula से, ठीक है। और कांस्टेंट की वैल्यू हमको दी गई है, ए भी दिया गया है 14.1 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्वेश्चन में दिया गया है, ठीक है। ए एस किसी को याद भी ना हो तो न्यूमेरिकल में दिया गया है अभी। ए सी 0.58 तुम याद कर लेना, क्योंकि अगर किसी न्यूमेरिकल में दिया नहीं होगा तो तुम्हें खुद से करना होगा, उस टाइम फिर तुम्हें परेशानी नहीं होगी, इसलिए याद पहले कर लेना। ए ए की वैल्यू 19.0 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट और ए पी की वैल्यू 0 दी गई है और इनकी बाइंडिंग एनर्जी पूछी है, ठीक है। क्वेश्चन बिल्कुल समझ में आ रहा है। तो सबसे पहले हम बाइंडिंग एनर्जी का formula लिखते हैं। ई बी क्या है हमारे पास, A V A minus A S A की power two by three minus A C Z Z minus one A की power one by three minus A A A minus two Z का square upon A minus A P A की पावर थ्री बाई फोर, ठीक है। तो ये बाइंडिंग एनर्जी का formula था। मास formula नहीं लिखा, उसके आगे जो मास वाला formula, क्योंकि हमें बाइंडिंग एनर्जी पूछी थी, ठीक है। तो दोनों एटम्स की हम अलग-अलग से निकालेंगे। तो पहले निकालते हैं हम Six C thirteen, carbon thirteen की, ठीक है। तो इसमें हमें पता है प्रोटॉन की संख्या कितनी है, सिक्स है, ये वाली प्रोटॉन की संख्या होती है। और न्यूट्रॉन की संख्या या फिर टोटल अगर द्रव्यमान संख्या मास नंबर कितने हैं, थर्टीन, तो न्यूट्रॉन की संख्या की तो हमें जरूरत ही नहीं पड़ती यहाँ, ठीक है। प्रोटॉन की संख्या की है और मास नंबर की। अगर न्यूट्रॉन की जरूरत पड़ती न्यूट्रॉन की संख्या की थर्टीन माइनस सिक्स, तो वो हमें न्यूट्रॉन की संख्या मिल जाती, ठीक है। तो निकालते हैं, हमारे पास ए वी की वैल्यू है, ए एस की है, ए की है, ए सी की भी है, जेड की भी है, सारी वैल्यू हमारे पास है, ठीक है। तो करते हैं वैल्यू पुट करते हैं। ए वी की क्या है, फोर्टीन पॉइंट वन इंटू ए की वैल्यू थर्टीन माइनस ए की वैल्यू क्या है, थर्टीन, ए एस की वैल्यू थर्टीन, ठीक है, और ए की वैल्यू भी थर्टीन है, इंटू थर्टीन की power two by three minus A C की value zero point eight five into Z की value Z Z minus one, तो six into six minus one upon A की वैल्यू थर्टीन, इसकी power one by three minus A की वैल्यू नाइनटीन, ए की value thirteen minus two Z की value six whole square upon A की value thirteen minus A P की वैल्यू जीरो है, ठीक है। तो ये पूरी टर्म जीरो हो जाएगी। ओके, तो इसको हम करते हैं। कैलकुलेशन सबको करनी आती है तो इसकी कैलकुलेशन करना, मैं डायरेक्ट रिजल्ट पुट कर रही हूँ, ठीक है। तो ई बी इसको मल्टीप्लाई करेंगे fourteen point one into thirteen, three one three five thirteen into thirteen plus five, ये आ गया, ठीक है। माइनस इसको करेंगे सोल्व करना, तो इसकी टू बाई थ्री पावर निकालना, तो थर्टीन इंटू इसकी आएगी फाइव पॉइंट फाइव थ्री के लगभग, ठीक है। Minus zero point five eight into six into five, इसको सोल्व करेंगे तो ये आएगी टू पॉइंट थ्री फाइव के लगभग, ठीक है। माइनस इसको करेंगे तो thirteen minus twelve one, one का स्क्वायर वन, तो माइनस नाइनटीन अपॉन थर्टीन, ठीक है। इसको कंप्लीट को सोल्व करेंगे तो E B equal to point three minus इसको मल्टीप्लाई करेंगे seventy seventy one point eight nine minus इसको सोल्व करेंगे तो सेवन पॉइंट फोर, इसको वन पॉइंट फोर सिक्स, ठीक है। कैलकुलेशन तुम करना, और यहाँ से अगर इसको पूरे को सोल्व करें तो ये पॉजिटिव और ये सारी नेगेटिव टर्म 183 है, ये तो 71 7 1 तो बहुत कम है तो पॉजिटिव में वैल्यू आएगी, कितनी आएगी? 2.55 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये हमारे पास से बाइंडिंग एनर्जी आई, ठीक है। तो बाइंडिंग एनर्जी ये किसके लिए? कार्बन सी थर्टीन के लिए, ठीक है। कुछ नहीं है इसमें, न्यूमेरिकल्स, जो कांस्टेंट वैल्यू जो हमें दी होंगी, नहीं दी हो तो ये तुम्हें याद कर लेना, ठीक है। और ईबी की वैल्यू डायरेक्ट हमने, हमें चाहिए क्या, न्यूक्लियस दिया हुआ है, इसमें प्रोटॉन की संख्या और मास नंबर, ठीक है। तो यहाँ से लिया, मास नंबर पुट किया, डायरेक्ट बस कैलकुलेशन है और उसमें कुछ नहीं है, फॉर्मूला याद रखना तुम्हें, ठीक है। तो कल नेक्स्ट हम सेवन एन थर्टीन के लिए निकालेंगे, इतने तुम निकालना, ठीक है। और फिर देखना कहाँ मिस्टेक हुई है, कल मिलान करना, आज निकालना तुम। इसके लिए एटॉमिक जो हमारा प्रोटॉन की संख्या सेवन हो जाएगी और एन वही थर्टीन हो जाएगा, बस चेंज ये रहेगा इसमें, प्रोटॉन की संख्या जेड की वैल्यू सेवन हो जाएगी, ठीक है। तो कल करते हैं।